अध्यात्म में, स्प्रिट्वैलिटी में, आप किसी को भी सुन लो, या फिर आप कुद के एक किसी नतीजे पर पहुंच जाओ, आप आप जे किश्मूर्ति को सुनते हैं, आप महारशी रमण को सुनते हैं, आप isna .ँश वरजनीश को सुनते हैं ये लिए पूर्द को पड़ा हुआ है, रामकिष्ण परमस को आप ने पड़ा ऊँआ है, आप किसी भी बड़े से बड़े शंथ को सुनेंगे या उससे पूछेंगे, उससे इंक्वाइरी करेंगी, भूख सबसे पहले आपके जो इंडिश्निंग बनी हुएंत कि यानि जो आपके विचार हैं आपको उन्से बहार निकालेगा कburg कहते हैं कि आप सिप्स्रीष कार से बहार निकालने की बाद करते हैं neighbors एक जो तो है माइन्ड ही तो मन ही तो माया है क्योंकि जब तक आप विचारों की लिमिटेशन नहीं देख लोगे जब तक आप थौट की जो मैट्रिक्स है वो नहीं देख लोगे तब तक आप आप बने रहेंगे आप इधर से उदर नॉलेज लेंगे इसको सुनेंगे कभी कोई बात अच्छी लग जाएगी कभी कोई नॉलेज किसी के अच्छी लग जाएगी अच्छा इसे सुन लेता हूं अच्छा यह किताब पढ़ लेता हूं अच्छा यह कर लेता हूं आप कर रहे हैं थौट की ही बाउंडेशन थौट में ही चलता है सब क्याता है यह जो तुमारा तुमारा जगा तॉनरा पडेखो ज्यएक विचारों पर ऑद कि जै ein मूर्थि स्कुषल, खुट क्या थे विचारो, जब थॉनिन उते हो तो शाथ को जो या ना जा tillिय hur agree किसी भी पिडिक किताब को उठा कर देख लेगे रिजसत तक किताब को बड़की देख लिए कोई बीकीक इसमें भी काह गया कि यह मन ही है जो भर्ण्ध करता है और आप इसमें उलस्ते चले जाते हैं। मैंने बताए कि आप काहुगे किताब पड़ लेता हूं मैं यह नाुलेज और खत्ति कर लेता हूं लेकिन आप लोग उसे पूछना यह सब कर चुके हैं और भी कहते हैं और तो बोलते हैं कि विचार वैश्या हैं कभी इधर तो कभी उदर कभी इधर तो कभी उदर निसरगत अत्ता महराज कॉंसेट्स स्टेट की बात करते हैं कि अपने सारे कॉंसेप्स जिरा दो खतम कर दो बिल्कुल अपने सारे कॉंसेट्स विवेकनन्त स्वामी विवेकनन्त क्याते हैं कि कि तुम तुम ब्रह्म हो और इसी में टिके रहो बस और सारी सीजे छोड़ दो और सारी सीजे बंधन है माया है कि रामकृष्ण परभन्स स्वामी विवेकनन के गुरू कि लास्ट में उनकी एक एक अटेश्मेंट थी थौट की माकाली से उनके स्वामी उनके गुरू ने वो भी अटेश्मेंट उनकी कितम करवाई तो थौट जो है ना वो में इंट्लेक्शल डिसकेशन्स हो गई एक फोट हमें हमें कहानियों में इमाजिनेशन में बांद लेता है और हम भूल गए फिर अपने आपको खतम होगई सारी कहानि फिर हम इसमें उलज गए और ऐसा फसे की फस्ते चले गए इस दलदल में लेकिन जो जो अवेयर हो जाता है जो जान लेता है विचार को फिर वह कहीं भी जाये कुछ भी करे उसके लिए विचार ही जनम है विचार Sumair अ क्या था बज्यू किया दो न्लिक्शांय हो ब्रॉस्प कहक्तम परमांस योगनंदा क्या कहते х experiencing the जब मैं यह देखता था ना कि मेरे में दिर विचार आ रहे हैं। और ंचारों के बाद देख था पर अंधेरा रहता था। अंधेरे का भी उद्गम कौन है वो अंधेरा भी कहां से आ रहा है। तो विचारों से पाढ होना पहले जरूरी है। क्योंकि Sumple सी बात है वही विचार विचार पुरान अमत्राणे चीज है ओर्ड जीज कि इसका कोई मतलब ही निहीं इसका मतलब स्रेप विचार जरूरी है तहां पर किस ज़गा पर विचार जरूरी है आप कोई इंस्नक्षेन्स पढ़ रहे हैं आप किसी लैंगेज को सीक रहे हैं आप इसी जहें पर जा रहे हैं विचार जरूरी है लेगिं लाइफ के दिए देखो लाइफ को आज तब कोई नी समझपा है क्यों विचारों की व्योंड रही है तुम बोलो कि विचार ठीक है विचारों में हम नहीं रहेंगे तो फिर हम बाकी कान कैसे कर पाएंगे सब हो रहा है एक्ट्वल में अब आप आप अप्ट्मेटिक तरीशी सब कुछ को हर चीज पर अगरा विचार आपके अंदर कम से कम साठ से 65,000 विचार आते हैं अब हर चीज में विचारों पर रियक्ट हरेंगे तो आससे तो इंसान पागली हो जाएगा है सब कुछ चल रहा है एक एल है एक एक झाल रही है या मतलब अनव नम कहसा है हमें नहीं पता है डोंट आर्ट ти को झाली सब इस्ट्रोग्त तो जो हमें नहीं बता क्या है उसको उसके साथ जोड़ा जा सकता है जब आप है कि बिना विचारों हो Gucci ही रहते हैं और अगर कोई परस्टनल अपताम करें तो उसको अपनी पूरी इमांदारी से करें उसको बिना डाउट के करते हैं रियल होके करते हैं तो वहाँ पर फिर विचार खतम हो जाते सब तो सबसे important जी यह है विचारों से बाहर जानों और यह विचार आपको बहुत तरीके की चीज़ों में उलजाएगा यह विचार आपको hallucinations में उलजादेगा आपको उस सपनों में उलजादेगा आपके सामने कोई या पूर्खकीकत सी खड़ी हो जाए या नोगेगा यह क्या है लेकिन वह फिर भी विचार होगा आपको कंत्र मंत्र आपको बहुत तरह यदि चीजे हैं जिनको सो spiritual मानते हैं बड वह spiritual नहीं हैं वह just a practice है विचारों की thought की कि कैसे करा जा सकता है विचारों से पार जाने के बाद आप बिलकुल शान्त हो जाते हैं और जब आप शान्त हुए जब आप क्योंकि आप जब आप शांत होगा आपको क्या चाहिए कुछ नहीं चाहिए कि आट टाइम कि यू आर कम्पिलिटली दा यूनिवर्स क्योंकि आप पुरा ब्रह्मानी है तो आपको तो चाहिए क्या कुछ नहीं कि इसमें आप देखो थोड़ी बहुत मेरी मदद भी ले सकते हो कि मैं मैंने एक प्रोग्राम बनाये हुआ है और आप इसको अफॉर्ड कर सकते हो इसमें कोई कोई बहुत बड़ी अमाउंट नहीं है यह हम सब बहुत मैंगे मैंगे चीज़े खरीदते हैं प्रोपर्टी अच्छे चाइस लगवा लेते हैं घरों में यहां पर जहां पर आपको लाइफ को के बारे में जानने को मिलना जहां पर आप अपनी दिक्कत परिशानियों से जून और यह डोनेशन फीस है पांच हजार रुपए डोनेशन फीस है और इस फीस से आप आपके पहले कंसेट के लिए रहोंगे मैं मेडिटेशन क्या है एक्ट्वल क्या है रिलेशन्शिप प्रेजेंट मॉमेंट थाट के ब्योंड कैसे जाएं उसके बाद डेली आपको यूडो मिलते रहेगी मेंशिक प्रोग्राम है तो रॉनेशन फीस है इसकी काम चयाब रुतार millise какое दोनेशंब आप इसको लेकर इस प्रोग्राम के बारे में जाहिए और जो कि इसको अगर आपको जॉइन करना कर ना चाहिए बही Mozart क्यूंआ तक है कि मैं अपना वर्ट्सपन दे रहा हूं इस वर्ट्सपन से आप इस पारे में जानकारी ले सकते हैं वे अपना वर्ट्सपन देए थैंक्यूए अ